कि हर में मेरा मा जाय कोई भाई नहीं है बाबुल फकीर बढ़ चुके हैं किसके यहां जाकर के भात नयौत करके आऊंगी इसलिए आप भात नयौतने की टाल करें लेकिन मनसा मनसेट नहीं माने एक चिठ्ठी लिखवाई और चिठ्ठी में इतना सारा धनमाल लिखवा दिया जिसको देने की तो बात बहुत दूर नर्सी जी के पास में सोच भी नहीं सकते थे कि कोई रिस्तेदार ऐसा कर सकता है चिठ्ठी लिखी जारी थी जो जो सामान हुआ करते हैं तो नाई पूछ रहा था जी बताईए क्या क्या है लिख दे 40 मन वो फलाना 50 मन ये 25 मन ये मनों के हिसाब से लिखवा रहे थे क्योंकि उनको ये पता नहीं था कि ये चीज ये सामान आ भी सकते नहीं ऐसी चिठ्ठी लिख दे ऐसा भात नयौत दे कि जो नर्सी धर आने की हिम्मत करी ना पाए कई ऐसा ना हो बाबा जी उनको लेकर करके यहां प्या पहुँचे इसलिए बहुत बड़ी चिठ्थी लिखवाई बहुत सारा धनमाल लिखवाएं और चिठ्थी लिखवा करके नाई दुआरा जुनागड में नरसी जी के पास वो चिठ्थी पिजवादी जब चिठ्थी को लेकर के वो नाई पहुचा तो जाकर के पूछने लगता कि भई सेठ नरसी कहां पर रहते हैं लोगों ने बताया कभी पहले तो सेठ थे अब तो बेचारे बाबाजी बड़े हुए गाम से बहार एक कुटिया है उस कुटि के अंदर नरसी भगत रहा करते हैं तो नई उसी कुटि के पास में पहुच गया और जब कुटि में पहुचा तो देखा कि नरसी भगत वहां पर बेचे हुए है आईए भाई बड़ा आदर संबान सतकार किया पूछा कहां से आये हो कि मैं सिर्सागड से आया हूँ मुझे आपके सम्धी मन समल सेथ ने चिट्ठी दे करके भेजा है आज से सही दस दिन बाद में आपको भात के लिए आमंतरित किया गया है और इस चिट्ठी के अंदर जितना भी धनमाल लिखा हुआ है यह सारा आपको उनके यहां पर भात में देना होगा नर्सी जी पूछते कि भाई क्या लिख रहा है चिट्ठी में कि यह देखिए जब नर्सी जी ने उस चिट्ठी को देखा चिट्ठी को पढ़ा तो काया में कमपन सुनू हो गई वो अपना गुज्रा हुआ वक्त याद आने लगा कभी मैं इतना बड़ा सेट हुआ करता था उस समय तो मेरे पास में कोई चिट्ठी पत्री नहीं पहुचा ही आज मेरे पास में कुछ भी नहीं है तो मेरे समदीने मेरे रिस्तेदार नहीं इतनी बड़ी चिट्ठी लिखवा करके मेरे पास में भेजवाई है चिठ्थी को बढ़ता ही कि इस तरह की हालत नर्शी भगत की हो जाती है सुनेंगे दोनों कलाकारों के माद्ध में से सिरागनी को वेरा चिठ्थी पढ़िका नर्शी जी की बहिरे नोगों का पण नागी काया अरमन सामने खोटे में मेरा जिगर को खाना चाहाया जिगर को खाना चाहाया चिठ्थी पढ़िके नर्शी जी की आपण नागी काया मन सामने खोटे में मेरा जिगर को खाना चाहाया ए तेरे जैसे मन सामल मेरी चिलम भर्या करते थे करजे की खातर पकड़ी मेरे पाया में धर्ते थे ये कई-कई नोगर नोट सिमाले पोरो में भर्ते थे तेरे जैसे सेट पास में मेरे बैठन से धर्ते थे कंगाली में हसी करे ये कंगाली में हसी करे परवाना निखने चुत आया कंसा बने टोटे मैं मेरा जिजर्द भाना चाया कि जर्द भाना चाया जबंधा तरड़ा जबदीज नैच में जबंधा इसलोड लुदी जबंधा Wirवववववववववववववववववववव फोड़ा अल्य जबंधा कह देना उस मनसा से नर्सी हर किज आवेगा मेरे संग में सावल सहा बन के भाती छावेगा बन के भाती छावेगा रे जो जो चीज लिखी सारी गिन गिन के पकडावेगा हीरे मोती कणी मनी पटड़े पे छलकावेगा ठीग टैम में आलेगा किसने यो जगत रचाया मन सामने पूटे में मेरा धिगर दुखाना चाया इगर दुखाना चाया अतनिया हो हो के जानी यो नो दिन की नो चंदी संत महत्मा सब की सुनते खोटी अकरी मन्दी यो धन के मदम यंधा हो रा मन सामल मेरा संदी अरे कह देना वो कह देना मेरी लाडो से ना ख्याल करे हर नंजी ना ख्याल करे हर नंजी उस मालिक से किर्शन ने हिपनों का एक्विंग है काया मन सामल मेरे तोते मेरा दिगर दुखाना चाया फिगर दुखाना चाया अरे पेशक खोट तो अरे पेशक खोट तो अरे पेशक खोट तो अरे घर मेरे पर तेरा मान बढ़ाओं थोड़ी देर बैठनाई के तोड़ के बथवा लाओं तोड़ के बथवा लाओं तेरे सामी हरी नाम था एसा भोग लगाओं जो बन जागा सो दे दिऊंगा नेग तिराने मटाओं हाँ पिरमपाल ने सब कुछ पा लिया हाँ पिरमपाल ने सब कुछ पा लिया सदा हरी गुण गाया अनका मले तोटे मैं मेरा दिगर तु खाना चाहाया जिगर तु खाना चाहाया जिप्धी पढ़िका नर्शे जी की आपकड़ना की काया मन सा मले तोटे मैं मेरा दिगर तु खाना चाहाया जिगर तु खाना चाहाया